नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
देश के 50% बच्चे हो चुके हैं संक्रमित। आईसीएमआर। कोरोना वायरस की तीसरी लहर को लेकर अभी देश में चिंता है। बता दें कोरोना वायरस का थर्ड वेव कितना खतरनाक होगा, किन लोगों को प्रभावित करेगा, क्या वैक्सीनेशन लगवाने वाले भी इसकी चपेट में आएंगे, इस तरह के सवाल लोगों के मन में है। यही वजह है कि थर्ड वेव को लेकर लगातार अनुमान लगाया जा रहा है। बता दें खासकर बच्चों पर कोरोना के थर्ड वेव का क्या असर होगा, यह बड़ा मसला है। आईसीएमआर के महामारी विज्ञान और संक्रमण रोगों के प्रमुख डॉक्टर समीर पांडा ने कहा है कि देश में जो चौथा सीरो सर्वे हुआ है उसके अनुसार देश के 50% से अधिक बच्चे कोरोना वायरस से संक्रमित हो चुके हैं। बच्चों में संक्रमण का स्तर बड़ों से कुछ ही कम है। ऐसे में कोरोना की तीसरी लहर को लेकर हमें अनावश्यक चिंता करने की जरूरत नहीं है। झारखंड के युवाओं में टीका को लेकर उत्साह कम। झारखंड के 66% युवाओं को अभी तक कोरोना टीका का एक भी डोज नहीं लग सका है। बता दें राज्य में 1,57,34,635 युवाओं को कोरोना टीका का पहला डोज देने का लक्ष्य रखा गया था, पर स्वास्थ्य विभाग के आंकड़ों के अनुसार 29 अगस्त तक सिर्फ 53,87,894 को ही टीका का पहला डोज लग सका है। यह लक्ष्य का 34% ही है। ऐसे में तीसरी लहर में इस आयु वर्ग के लोगों को खतरा हो सकता है। बता दें विशेषज्ञों का कहना है कि इस आयु वर्ग के लोगों की आबादी सबसे ज़्यादा है, ऐसे में इन्हें ज़्यादा सावधान रहने की ज़रूरत है। जैक बोर्ड 10वीं 12वीं में पास असंतुष्ट छात्रों ने विशेष परीक्षा में बैठने से किया इनकार। कोरोना के कारण इस वर्ष मैट्रिक व इंटरमीडिएट की परीक्षा नहीं हुई है। विद्यार्थियों का रिजल्ट कक्षा 9 एवं 11वीं के प्राप्तांक के आधार पर तैयार किया गया। ऐसे में वैसे विद्यार्थी जो परीक्षा में पास तो हुए पर अपने प्राप्तांक से संतुष्ट नहीं थे, उन्हें विशेष परीक्षा में शामिल होने का मौका दिया गया था, लेकिन परीक्षा में पास एक भी विद्यार्थी ने विशेष परीक्षा के लिए आवेदन जमा नहीं किया। बता दें जैक के अनुसार विशेष परीक्षा के लिए कुछ विद्यार्थियों ने आवेदन जमा किया था, पर बाद में उनकी ओर से यह जानकारी दी गई कि वे परीक्षा में शामिल नहीं होंगे। तीसरी लहर को लेकर सरकार गंभीर, ग्रामीण इलाकों पर भी है ध्यान। स्वास्थ्य मंत्री। झारखंड के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने कहा है कि कोविड-19 की संभावित तीसरी लहर के लिए व्यवस्था की है। राज्य के अस्पतालों में बच्चों के लिए वेंटिलेटर लगाए गए हैं। झारखंड में लगभग 76% लोग ग्रामीण क्षेत्र में रहते हैं, इसलिए हम उनकी उपेक्षा नहीं कर सकते। हम सभी चीज़ों पर ध्यान दे रहे हैं और आगे बढ़ रहे हैं। बता दें मंत्री सोमवार को मीडिया से बात कर रहे थे।
कुख्यात नक्सली महाराज प्रमाणिक सहित 5 नक्सली करेंगे आत्मसमर्पण। झारखंड में नक्सलियों के विरुद्ध पुलिस का अभियान जारी है। पिछले 2 महीने में पुलिस ने जिस तरह से नक्सलियों पर दबिश बनाई है, उससे यह संभावना बन रही है कि राज्य में नक्सल गतिविधियां कमजोर पड़ेगी। बता दें, सरायकेला खरसावां, पश्चिमी सिंहभूम व खूंटी रांची के सीमावर्ती इलाके में सक्रिय कुख्यात नक्सली 10 लाख का इनामी जोनल कमांडर महाराज प्रमाणिक जल्द ही पुलिस के सामने आत्मसमर्पण करेगा। अब जो नई सूचना आ रही है उसके अनुसार महाराज प्रमाणिक पुलिस के सामने अकेले आत्मसमर्पण नहीं करेगा, बल्कि उसके साथ 4 अन्य नक्सली भी आत्मसमर्पण करने वाले हैं। Jharkhand andolankari संघर्ष मोर्चा ने 15 नवंबर को Jharkhand bandh का किया आह्वान। Jharkhand andolankari संघर्ष मोर्चा ने 3 सितंबर को मशाल जुलूस व 15 नवंबर को संपूर्ण Jharkhand bandh का आह्वान किया है। सोमवार को केंद्रीय समिति की बैठक में यह निर्णय लिया गया। बैठक में राज्य सरकार से झारखंड आंदोलनकारियों के लिए विशेष सत्र की मांग की गई है। इसके अलावा जिला प्रभारियों की घोषणा की गई है। बताया गया कि झारखंड आंदोलनकारियों के मान सम्मान, पहचान, पेंशन व नियोजन के सवाल को लेकर 3 सितंबर 2021 को राज्य के सभी जिलों में मशाल जुलूस निकालने व राज्य के स्थापना दिवस 15 नवंबर 2021 को संपूर्ण Jharkhand bandh करने का निर्णय लिया गया है। खूंटी जिला में यातायात नियमों का उल्लंघन करने पर 310 चालकों का लाइसेंस रद्द। लापरवाह वाहन चालकों के लिए खूंटी जिला परिवहन विभाग आफत बनकर सामने आ रही है। बता दें, यातायात नियम तोड़ने पर अब वाहन चालकों से सिर्फ जुर्माना ही नहीं लिया जा रहा, बल्कि वैसे वाहन चालकों पर विभाग शिकंजा भी कस रहा है। बता दें, ऐसे लापरवाह वाहन चालकों से विभाग जुर्माना तो वसूल कर ही रही है, चालकों का लाइसेंस भी निलंबित कर रही है। कोरोना काल में भी खूंटी जिला परिवहन विभाग नियमों का अनुपालन कराने में खड़ा रुख अपनाए हुए हैं। धार्मिक स्थलों को खोलने की अनुमति दे सरकार, रघुवर दास। झारखंड के पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास ने हेमंत सरकार से राज्य में धार्मिक स्थलों को खोलने की अनुमति देने की मांग की है। सोमवार को उन्होंने कहा कि धार्मिक स्थलों को छोड़कर सभी चीज़ें खुल गई है। यह बात समझ से परे है। मंदिरों के नहीं खुलने से जहां धार्मिक भावनाएं आहत हो रही है, बड़ी संख्या में इनसे जुड़े लोग बेरोजगारी के शिकार भी हो रहे हैं। उनके परिवारों का लालन पालन मुश्किलों में हो गया है। देश के दूसरी शहरों में बड़े मंदिर भी भक्तों के लिए खोल दिए गए हैं। दिव्यांगों के लिए UDID card. Garhwa जिले के दिव्यांगों के लिए केंद्र सरकार द्वारा विशेष पहचान पत्र बनाया जाएगा। बता दें, इसके लिए जिला सामाजिक सुरक्षा विभाग ने प्रखंड कार्यालय के माध्यम से आवेदन आमंत्रित किए हैं। आवेदन देने वाले दिव्यांगों का जल्द से जल्द UDID card बनाया जाएगा। बता दें, कार्ड के बनने से दिव्यांगों को विभिन्न कार्यों के लिए बार बार सरकारी कार्यालयों के चक्कर काटना नहीं पड़ेगा। उक्त कार्ड के माध्यम से ही दिव्यांग पेंशन, नौकरी, यात्रा में छूट, इलाज आदि के लिए आवेदन कर सकेंगे।
झारखंड में 13 नए केस मिले हैं, जो रांची से 7, धनबाद से 2, देवघर 2, लातेहार 1, साहिबगंज से 1 मिले हैं। झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या 138 है। भारत में 30,244 नए केस मिले हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या 3,64,222 है।